आज हम बना रहे हैं कश्मीरी चिकन जो नॉर्मल चिकन ग्रेवी से काफी जादा हटके हैं एक तो इसका प्यारा सा टमेटो रेड कलर और दूसरा इसमें डाले जाने वाले खड़े गरम मसाली ये दोनों चीज़े मिलके इस रेसिपी को एक बहुत ही उनीक फ्लेवर देती हैं मुझे नहीं लगता है कि अगर आप चिकन मनाने का सोच रहे हैं तो इससे असान कोई और रेसिपी भी हो सकती है तो चलिए फिर बिना दरी करें मुझे पे आते हैं और रेसिपी शुरू करते हैं तो सबसे पहले हमें कुछ खड़े गरम मसाले लेने होंगे इसमें जाएगा तेजपता लॉंग, इलाइची, स्टार एनेस, जिसे चक्रफूल भी कहते हैं जाएफल, साबुत काली मेच, बड़ी लाइची, दाल चीनी और एक बिल्कुल छोटु साल जाएफल का फीस इसे डाल देंगे गरम गरम रिफाइन ओयल में अब आपको अपने कुछ आसू बहाने और भारिक बारिक प्यास कट करके इसमें डाल देंगे प्यास को गोल्डन ब्राउन हो जाने तक हमें मीडियम फ्लेम पे पकाना है और प्यास प्रॉपरली अच्छे से पके इसके लिए हमने इसमें नमक डाले इसे प्यास का कलर बिल्कुल इवन आता है टमाटर को गल जाने तक इसमें पकाएंगे इस मुवन पे अगर आपको लगने लगे कि टमाटर तो गल ही नीरा है तो आप इन्हें थोड़ी दे के लिए ढख सकते हैं तो युदे की टमाटर प्रॉपरली मशी हो जुके हैं अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे जाएगा इसमें 1⁄फय की टीपलजली पॉर्डर, 2व धनिया पॉर्डर, 1व रेट चिली पॉर्डर और इसमें एक व्यूटीफल सा रेट कलाव देने के लिए हमने आपे 1 तेब़ देगी पॉर्डर भी आड़ करें तो हमने दो बार पानी डालके मसाले को अच्छे से भुन लिया यह देखिए कि इतना पॉफेक्ट इसका कलर आ गया है ऑईल भी सेपरेट हो चुका है अब इसमें हरी मिर्चे आड़ कर देंगे चिकन को हमने थोड़े देर वेनिगर वाले पानी में डालके छोड़ दिया था और बस इसे थोड़ी देर मिक्स करके छोड़ देंगे पकने के लिए अगर आप चाहिए तो इसमें से दही स्किप कर सकते हैं और ऑफंटिक तरीका यह है कि इसमें दही डाला जाए थोड़ी देर पकाने के बाद इसमें लेमन जूस डालेंगे थोड़ा सा केवरा वाटर जाएगा और बस फिर जैसे आपको ग्रेवी की कंसिस्टेंसी रखनी है उससे साफ साफ इसमें गरम पानी आइड कर सकते हैं तो हमने हाँ पर लगबाग एक कप पानी आड कर दिया अब इसे ढख के लो टू मीडियम फ्लेम पे चिकन के गल जाने तक पकाना है तो watching! Bye bye!